Good afternoon guys, बात करेंगे एलआईसी के IPO की। जैसा कि मैंने देखो आपको बताया था, मैं तो को पर्सनली जा नहीं रहा था इस IPO में, और मैंने आपको ये भी बताया था कि डिस्काउंट पे लिस्ट हो सकता है। काफ़ी सारे बड़े बड़े जो इन्वेस्टर ब्रोकर ने आपको टारगेट दे रखे होंगे, आ, क्या भाई Policyholder को ये बेनिफिट हो सकते हैं, इतने पे ख़रीदो उनको ये डिस्काउंट है, आ, मतलब लेकिन फिर भी आपने देखा जिस तरीके की लिस्टिंग हुई, मुझे नहीं लगता है किसी को लिस्टिंग गेन मिले होंगे। और आ, मैंने जैसा कहा था वैसा ही लगभग लगभग हुआ है, बट अगेन ऐसे कुछ भी नहीं है, ये चीज़ें चलती रहती हैं और हमें क्या करना है उसका डिसीजन हमें भाई पहले से सोच के रखना पड़ता है। तो सारी चीज़ें डिस्कस होंगी। एलआईसी का IPO अभी क्या कर सकते हैं, सात आठ परसेंट आपको देखोगे तो गिरा हुआ देखने को मिलेगा। और क्या कर सकते हो, क्या लॉन्ग टर्म के लिए क्या सीन है, क्या मैं अगर होता तो मैं पर्सनली क्या कर सकता, वो सब डिस्कस होगा। उससे पहले चैनल बनाया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर Teligram चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो बहुत कुछ मिस कर रहे हैं आप, ज्वाइन कर सकते हैं। Educational वीडियो, एजुकेशनल पोस्ट, बहुत सारी जानकारी, क्वेश्चनों के आंसर मिल जाता है, तो ज्वाइन कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, पिन कमेंट मिल जाएगी। इसके अलावा I am not a SEBI registered advisor. जो भी मेरी वीडियो आती है सब आती है एजुकेशन पर्पज़ के लिए। वीडियो लास्ट तक देखोगे तो सारे डाउट दूर लगभग दूर करने की कोशिश करूंगा। चलो अब बात कर लेते हैं फटाफट से एलआईसी के IPO की। तो एलआईसी का IPO आपको पता है 8.62% के आसपास गिरावट के साथ इसकी लिस्टिंग हुई थी। लिस्टिंग की बात करोगे तो आठ सौ सत्तर रुपये के आसपास हुई थी। मैंने Teligram चैनल पे अपडेट कर भी दिया था। अभी अगेन अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आठ सौ सत्तर रुपये पे गिरा था। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि स्टॉक नीचे गया था, फिर उसके बाद फिर ऊपर गया था और अभी भी एट परसेंट के आसपास की गिरावट चल रही है। जबकि मार्केट के सेंटिमेंट देखोगे तो पूरी तरीके से मार्केट आज बुलिश हो रखी है, ढाई परसेंट के आसपास निफ्टी भाग रखा है, दो ढाई परसेंट का निफ्टी बैंक में तेज़ी है और इतनी सेंसेक्स में भी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो बुरी तरीके से मार्केट भाग रखा है, लेकिन उसके बावजूद भी इस काउंटर में गिरावट देखने को मिल रही है। तो इसका सीधा सीधा असर है कि भाई कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो झोल है। और मार्केट सेंटिमेंट के साथ मैंने आपको कहा कि, कि अगर मार्केट सेंटिमेंट पॉजिटिव होते हैं तो हो सकता है कि डिस्काउंट में लिस्टेड हो और उसी दिन ये स्टॉक भाग भी जाए, लेकिन भाई उसके बावजूद भी नहीं भागा। तो थोड़ा सा कोशिश रहने की ज़रूरत है उन लोगों के लिए जो लिस्टिंग गेन के लिए आए थे। आ, मैंने देखो आपको पहले बताया लिस्टिंग गेन के लिए अगर जाना है तो मैंने पहले ही मतलब मना किया था भैया मत जाओ फिर इसी IPO में। और अगर लॉन्ग टर्म के लिए आपको रखना है तो जा सकते हो, ऐसा नहीं है कि भाई मिलेगा नहीं। अब देखो इतना डिस्काउंट फिर से मिल रहा है तो अभी तो मैं बिल्कुल नहीं जा रहा हूँ। अभी तो मैं देखूंगा किस तरीके के लिस्टिंग के बाद क्या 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 घटना घटती है, क्या किस तरीके की चीज़ें चलती हैं, क्योंकि अ, अभी नए नए बहुत सारे IPO आए हैं तो उनका हालत, उनकी हालत मैंने देखी है बुरी तरीके से हुई है, चाहे Paytm, Nykaa, Policy Bazaar, even Latent View Analytics, चाहे पारस डिफेंस जो कि बहुत ही बहुत ही ज़्यादा सब्सक्रिप्शन हुआ था, उनमें बहुत ज़्यादा लिस्टिंग गेन भी दिए थे। उसके बावजूद जोमेटो बुरी तरीके से गिरावट हुई है और बर्गर किंग, मतलब बहुत सारे स्टॉक हैं। एक आप एक दो स्टॉक छोड़ दो, जैसे भाई एक लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स था जहाँ पे आपको लिस्टिंग गेन के बाद भी तेज़ी देखने को मिली थी। उसके बाद आपको मिलेगा एंजल एंजल वन मिलेगा। इसके अलावा आपको मिलेगा आ, अपना अभी जो आया था अडानी विल्मर। तो कुछ एक आध स्टॉक है उससे उससे पहले देखोगे तो हैप्पीएस्ट माइंड और रूट मोबाइल। तो ये कुछ थे सक्सेसफुली अच्छे स्टॉक थे जो जिन्होंने वही लिस्टिंग गेन के बाद भी वही काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए थे आ, जब लिस्ट हुए थे तो, तो उसके अलावा बाकी बहुत सारे स्टॉक पिटे हैं। तो अगेन थोड़ा सा कॉशियस रहना है। अभी अभी के लिए यही कह सकता हूँ, मैंने आपको बताया था जैसे आज भी अगर लिस्टिंग गेन आपको मिलना है तो भाई अपना लेके निकल सकते थे। नौ सौ बीस रुपये के आसपास हाइज ने लगाया था तो निकल सकते थे। बाकी आ, नीचे के लिए होने को कहीं पे भी जा सकता है, अगर मार्केट सेंटीमेंट निगेटिव हो गए तो फिर ये नीचे भी और जा सकता है। तो ये तो बिल्कुल भी आ, आ, सोच के रखना है आपको। और आ, अब घबराने की ज़रूरत नहीं है। लॉन्ग टर्म का जिनका विजन था भाई, जिनको दो साल चार साल पाँच साल के लिए था तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। लॉन्ग टर्म में कोई दिक्कत मुझे नहीं दिखती, but as a listing gain के लिए आए थे तो थोड़ी सी दिक्कतें आपको मिल सकती हैं, तो होल्ड करके रख सकते हो। बट जब भी मौका मिले आप आई इसी इसीलिए आए थे कि भाई मैं लिस्टिंग गेन लेने थे तो लिस्टिंग गेन लेके आपको निकलना है। आप ये इस चक्कर में ना पड़े कि भाई कल हो सकता है ये रॉकेट हो जाए या पाँच दिन बाद हो सकता हो जाएगा, दस परसेंट हो जाए, बीस परसेंट हो जाए, बट अगर नहीं हुआ और नीचे और उससे चला गया तो फिर लॉसेस आपके बढ़ेंगे। तो ये आपको ज़रूर मतलब जब भी आप कहीं भी जाते हैं अप्लाई करते हैं तो बिल्कुल प्री प्लान रहना है कि अगर ऐसा हुआ तो ऐसा करूँगा, अगर ऐसा होगा तो ऐसा करूँगा, तो उसमें दिक्कत नहीं होती है बिल्कुल भी। ज़्यादा ग्रीडी रहोगे तो वहाँ पे दिक्कतें बढ़ जाती हैं। तो ये ओवरऑल मैंने मोटे मोटे भी बता दिए हैं L I C I P O के बारे में। और अब जब L I C I P O list हो गया है तो अभी के लिए देखो मैं नहीं जा रहा हूँ, लेकिन जब भी मुझे ऐसा लगेगा कि मैं पर्सनली जब भी इस स्टॉक में जाऊँगा तो आपको अपडेट कर दूंगा Teligram चैनल पे और वहाँ पे जुड़ जाइए। तो यही है, बाकी इन the end आपकी मर्जी है, पैसा आपका, फाइनेंशियल एडवाइस पूछ सकते हो, अपना व्यू बना सकते हो। सुनी सबकी करनी अपने चैनल, अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो तो शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।